Hello friends, welcome back to CAD Design Excellence. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है pipe water flow को calculate करना। ओके, तो कोई भी एक अगर pipe है, आप मान लीजिए कोई भी कोई steel का pipe है या कोई प्लास्टिक का pipe है और वो किसी एक हाइट पर लगा हुआ है, ठीक है, और उसका जो discharge है वो कुछ डिस्टेंस पे नीचे है, ठीक है, तो उसके अंदर एक मिनट एक सेकंड में या मिनट में आप कह सकते हैं कितना पानी flow होगा। ओके, तो इसको आज हम जानेंगे बहुत ही सिंपल मेथड के तरीके से एक इक्वेशन को करेंगे जो कि है हाइजन विलियम्स इक्वेशन। ओके, उसमें क्या होता है बेसिकली गुरुत्वाकर्षण जो होता है ग्रेविटी के थ्रू जो पानी flow हो रहा है उसको calculate करने के लिए है। इसके अंदर कोई पंप वगैरह का यूज नहीं है, सिंपल एक water को कैसे calculate करना है, कितना flow होगा water एक मिनट में, तो वो हम calculate करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने एक एक्सेल शीट बनाई हुई है, एक जस्ट कैलकुलेटर बनाया हुआ है कैसे हम pipe के flow को calculate कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला जो यहाँ पे पॉइंट है, हमें रिक्वायरमेंट क्या-क्या चीज़ की है इसको calculate करने के लिए। सबसे पहले डाया ऑफ pipe, pipe का डायमीटर हमें पता होना चाहिए। ओके, मटेरियल ऑफ pipe ये भी बहुत ज़रूरी है, किस मटेरियल का वो pipe है वो भी हमें पता होना चाहिए। और pipe की लेंथ क्या है, कितनी लंबाई का pipe है टोटल, और pipe का ड्रॉप हाइट क्या है, मीन्स कितने हाइट पे वो पानी को ड्रॉप कर रहा है। ठीक है, तो एक बात आपको याद रखनी है कि ये जो हाइजन विलियम्स इक्वेशन है is valid only for water, ये केवल water के लिए वैलिड रहेगी। ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला है v जो कि है velocity equal to K multiply C multiply R की घात बोलते हैं हिंदी में 0.63 एंड मल्टीप्लाई करेंगे उसको S से। ओके, तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इन वेल इन जो वर्ड्स हैं K C and R and S, इसका क्या क्या मतलब है। ठीक है, तो V जो है stand for velocity of water, ठीक है, कि water जो है किस velocity से flow हो रहा है ये हमें निकालना है। मीटर पर सेकंड में हम इसको निकाल सकते हैं और फुट पर सेकंड में भी निकाल सकते हैं। दूसरी इंपेरियल इंपेरियल जो यूनिट होती है system, foot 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 per second. Okay.
F P S, foot per second में अगर हमें करना है तो हम उसमें भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। सेकंड है K. K is the conversion factor depend on the unit system, okay. एक कन्वर्जन फैक्टर है, सिंपल है, अगर आप मीट्रिक सिस्टम में यूज कर रहे हैं तो हमें वैल्यू लेनी है 0.849, और अगर आप इंपेरियल सिस्टम में यूज कर रहे हैं तो हमें वैल्यू लेनी है 1.318, ओके। नेक्स्ट आता है C. C is the roughness coefficient. इसकी एक स्पेशल, ये आप ने-, नेक्स्ट आप देख सकते हैं, वैसे यहाँ पे ये चार्ट है एक मटेरियल वाइज, उसमें उसकी एक वैल्यू दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट है R. Are stand for hydraulic unit in metre और feet depend on the unit system, okay. S है जो कि एक स्लोप है कि कितना स्लोप है उसके अंदर, उसको मीटर पर मिनट में ही हम लेंगे इसको, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे ये है हमारा रफनेस कोफिशिएंट। सो मटेरियल के हिसाब से इसको दिया गया है। अगर कास्ट आयरन का pipe है तो हमें 100 वैल्यू को लेना है, कंक्रीट का है तो 110, कॉपर है 140, प्लास्टिक 150 और steel है तो 120, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं जो कि है हमारा आर, जो कि है हाइड्रोलिक रेडियस। हाइड्रोलिक रेडियस को निकालने के लिए क्या तरीका है हमारे पास, cross section area of the pipe and perimeter of the pipe को, area को पैरामीटर से डिवाइड करना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा स्लोप। स्लोप को भी हमें calculate करना है, जो कि है height difference between the beginning and end point, means small L, okay, and L is the pipe length, total length pipe की कितनी है, ठीक है। So velocity of gravity flow, जो उसका फॉर्मूला है वो ये है Q is equal to A into V. A हमारा area है और वी हमारी velocity है, ठीक है। तो हम एक, इसको एक एग्जांपल के थ्रू, अ, समझ लेते हैं। ये मैंने यहाँ पे एक, अ, अ, शीट ली है, जैसे भी हमने pipe, dia of pipe लिया है डेढ़ सौ M M, zero point one five metre, okay. Material of pipe जो हमारा सी वैल्यू है वो steel हमने अभी लिया हुआ है। pipe की लेंथ हमने ली है 3.5 मीटर, ओके, और pipe की ड्रॉप हाइट ली है हमने 1 मीटर, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी, अ, रेडियस को calculate कर लेंगे, सिंपल है। ये देखेंगे आप, डिवाइड बाई 2 कर दिया है हमने इसको, ठीक है, ये रेडियस हमारी आ गई। अब हम इसका cross section area निकालेंगे, जो जिसका फॉर्मूला हमारा सिंपल है पाई आर स्क्वायर। तो ये हमने इसका, अ, cross section area निकाल लिया है pipe का, मीटर स्क्वायर में निकाला है ये हमने, ठीक है। नेक्स्ट हमारे, हमें निकालना है पेरीमीटर ऑफ pipe, तो उसका फॉर्मूला टू पाई आर होता है, तो उसको भी हमने यहाँ पे इस तरीके से calculate कर लिया है, ये वैल्यू हमारी आ गई है उसकी, ठीक है।
नेक्स्ट हमें निकालना है हाइड्रोलिक रेडियस, क्योंकि हमने ऊपर भी देखा था अभी area इंटू पैरामीटर, तो उसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू हमारी निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखे हुए हैं, अगर कोई भी डाउट रहेगा तो आप यहाँ से इसको क्रॉस चेक कर लेंगे और अपना भी आप एक ऐसे ही कैलकुलेटर बना सकते हैं इससे, ओके। और अच्छी तरीके से समझने के लिए कि कोई डाउट ना रहे, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया है। नेक्स्ट आता है हमारा रफनेस कोफिशिएंट, जो कि है वैल्यू सी। सी की वैल्यू हमने 120 ली है क्योंकि हमारा steel pipe है। अभी हम आप देख सकते हैं चार्ट में हमने देखा था ये वाला, तो हमने इसलिए यहाँ पे इसकी वैल्यू 120 ले ली है, ठीक है। अब हम स्लोप calculate कर लेते हैं, जो कि है small L divide by capital L, तो ये उसकी वैल्यू हमारी निकल के आ गई, ओके। अब हम देखेंगे velocity मीटर पर सेकंड में, तो हम इसको इस फॉर्मूले के अंदर आ, सारे वैल्यू को हम रख देंगे, तो हमारी जो velocity निकल के आई है वो है 6.54 मीटर पर सेकंड, ओके। सो अब हम इसमें flow discharge discharge अगर हमें निकालना है कि आ, कितना मीटर क्यूब एक सेकंड में हमारा discharge होगा, तो हम उसको इस फॉर्मूले से यहाँ पे हमने इसको calculate कर लिया है, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं कि कितना लीटर एक सेकंड में पानी जाएगा उस pipe के थ्रू, जो डेढ़ सौ एम एम का हमारा steel का pipe है और जो साढ़े तीन मीटर की इसकी टोटल लेंथ है, तो हम इसको जस्ट 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो कि हमारी क्यू की ये वैल्यू आई है हमारी। तो हमारा जो वैल्यू निकल के आई है 115, मीन्स 115 लीटर पर सेकंड, 115 लीटर पानी एक सेकंड के अंदर flow होगा, ठीक है। होपफुली आपको आ, सब क्लियर हुआ होगा। सिंपल एक फॉर्मूला है और उसको एक कैलकुलेटर के अंदर फिट कर दिया है, ठीक है। सो, अगर आपके कोई डाउट रहेंगे तो प्लीज़ कमेंट करें और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.